नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे सिक्सित भारत के डेली करेंट अफिर कारिकरम में आज का हमारे क्योशन है कि परसीद e-commerce company अलिबाबा ग्रूप के संस्थापक कोन है तो इसके सही आंसर है जेकमा जेकमा है इन्होंने ही अलिबाबा ग्रूप के स्थापना क अर ले बियुंग चुल है ये किस क matrix ये ये सैमसंग के हैं ये सैमसंग के हैं और इसके बाद अगर हम देखें लेहि जून तो ये जीयोमी के फाउंडर है इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं कि ये अलीबाबा के तो अलिबाबा चीन के हैड़ ऑornl उड ऑर्मर्श कंपन को होंग जो प्रांथ चीन में की गई थी इसके संस्तापक जेकमा जेकमा अभी चर्चा में रहने का कारण है कि जेकमा पिसले दो माए से अधिक समय से कई भी सारुजनिक मंज पर नहीं देखे गए हैं और लोग उन्हें बोल रहे हैं मीडिया रिपोर्टों के अनुसार के व तकरीबन 41,600 क्रोड रुपे का निवेस किया हुआ है तो अगर ऐसा कुछ कदम उठाया जाता है क्योंकि यह ऐसा भी मान जाता है कि नोने पिछले कुछ समय में चीन कुछ गवर्मेंट के विरोध में कुछ स्टेटमेंट दिये थे जिसकी बाद इनको कई पर भी सारुजन को मारने के आदेश दिये हैं तो बारत के किस राजे के सरकार ने 50,000 बतकों को मारने के आदेश दिये हैं तो इसका सही अंसर होगा केरल केरल गवर्मेंट नहीं 50,000 बतकों को मारने के आदेश दिये हैं अब ये क्यों मारने के आदेश दिये गए है इसका मुख्यकारन है कि बर्ड फल्यू, बर्ड फल्यू मामारी आ गई है पक्षियों में, जो देश के कही राज्यों के कही स्तानों पर इसके परबाओ देखे गई हैं, और यह एक पक्षियों में ओने वाला खतरनाक रोग है, इसके बाद अगर हम देखें, तो हिमाचल परदेश में भी कुछ पक् मर गई हैं, इसके बाद मद्य परदेश में भी लगबग कुछ 500 से अधिक संख्या में भूगलों की मौत हुई है, और राजस्तान में भी 450 से अधिक कोवों की मौत हुई है, और इसके बाद केरल सरकार ने यह कदम उठाया है, इसके बाद हम थोड़ा सा और देखते हैं इ देश के कई राजों में, पक्सी बर्ड फुल्यू मामारी किछ बेट में आ गई हैं, बर्ड फुल्यू रोग है, वो H5N फुल्यू जा और H5N1 वाइरस से पक्षियों में होने वाला खतरनाक रोग है, यह पक्षियों से मनुष्यों में फैलने का खतरा रहता है इस रोग क और बर्ड फुल्यू के जांच के लिए देश में मतर एक मतर लेब है, वो कामपर है, वो पाल में, वो पाल मध्यप्रदेश में पढ़ता है, मध्यप्रदेश की राज़दानी भी है अबे तक पक्षियों बर्ड फुल्यू के H5N1 एन फुल्यू जा यह पहले वाला वाइ रहता है इसलिए केरल गुर्मेंट ने 50,000 बत्कों को मारने के आदेश दियें इसके बाद हम अगला क्यूशन देखते हैं कि राजस्तान सरकार ओलंपिक खेलों में सौन पदक जीतने वाले खिलाडियों को 55,000,000 रुपए की बज़ाए कितनी राशी परदान करने की गोशना किये राजस्तान गुर्मेंट ने तो इसका सही आंसर क्या होगा इसका सही आंसर होगा तीन क्रोड रुपए पहले पिछेतलाग रुपए दिये जाते थे अब दिये जाएंगे तीन क्रोड रुपए ओलंपिक खेलों में सरुन पदक जीतने वाले खिलाडियों को मिलने वाले राशी में तीन से चार गुना तक की वर्दी कर दी गई है पहले जो राशी मिलती थी और अब मिलती है उसमें अंतर इतना आगया है ओलंपिक गेम्स की अगर हम बात करें तो सरुन पदक विजेता को पहले पिछेतर लाख रुपए मिलते थे अब तीन क्रोड रुपए मिलेंगे रज़त पदक विजेता को पहले पचास लाख रुपए मिलते थे अब दो क्रोड रुपए मिलेंगे कांसे पदक विजेता को पहले तीस लाख रुपए मिलते थे अब एक क्रोड रुपए मिलेंगे इसके बाद अगर हम देखें कि Asian और Commonwealth Games में कितनी रासी में वर्दी किया है तो जो Gold Medalist था इन दोनों Games में उनको पहले 30 लाग रुपे मिलते थे अब 1 क्रोड रुपे मिलेंगे और जो Silver Medal जीतता था उसको पहले 20 लाग रुपे मिलते थे अब 60 लाग रुपे मिलेंगे जो काश्य पदक विजटा था उसको पहले 10 लाग रुपे मिलते थे अब 30 लाग रुपे मिलेंगे इसके बाद अगर हम देखें कि Asian कटी बंदिये चक्रवात यासा हाल ही में कौन सा यसा से हाल ही में कौन सा देश बूरी तरह से प्रभावित हुआ है तो इसका सही अंसर क्या होगा फिजी तो फिजी के अंदर ये चकरवात आया है जिसे ये देश काफी प्रभावित हुआ है इसके बाद हमें इसके बारे में थोड़ा सवर देखते है कि उस्ण कटिबंदिये चक्रवात क्या है तो उस्ण कटिबंदिये चक्रवात है वो तिवर गोलाकार तुफान होते है जो गरम उस्ण कटिबंदिये मासागरों में लगबग 119 किलोमेटर परती गंटे की गती से ज़्यादा और बारिस के साथ उत्पन होते हैं और अंटलाटिक मासागर इनका दुनिया में विन विन नमों से उसन कटिवन्दिय चक्रवातों को जना जाता है तो अंटलाटिक मासागर और पूर्वी उत्री परशांद मासागर में इसे हरीकेन का जाता है और पस्चमी परशांद मासागर में इसे टाइफून का जाता है दक्षणी प्रशांत मासागर और हिंद मासागर में इसे उशन कटी बंदिया चक्रवात ट्रोपिकल साइकलोन के रूप में भी जाना जाता है इसके बाद हम देख लेते हैं थोड़ा सा फीजी की बारे में तो फीजी है वो कहां पर पड़ता है ये औस्ट्रिलिया महादीप के उत्तर और पुरू में पड़ता है यहां पर है और इसके जश्ट ही उत्तर की तरफ न्यूजिलेंड पड़ता है और यहां पर इसके पुरू की और पड़ता है वो पापवा न्यू गिन्नी है और पापवा न्यू गिन्नी के पुरू के और इंडोनेशिया पड़ता है अगर हम बात करें फीजी की अगर हम बात करें फीजी की तो फीजी एक लगभी तीन सो दिपों वाला देश है और ये दक्षणी प्रशाद मासागर में इस्तित है जीवाधु ए और इसके जो राष्ट्रपति है वो जीवाधि वह सबसे जदा प्रभावित हुआ है और इसके बाद अगर हम देखें तो एकला किया है तो यह किसने जारी किया है तो इसका सही आंसर होगा रिजरो बैंक ओफ इंडिया रिजरो बैंक ओफ इंडिया ने जारी किया है नितिया योग और वितमंद्रालिया इसका आंसर नहीं होगा नितिया योग के अगर हम बात करें तो इसके अधेक्स होते हैं वो क्या है पर्दान मंत्री होती है अभी नरंदर जिम होती है और इसके बाद अगर हम देखें वीत मंत्राली है तो वीत मंत्री कोन है अभी भारत के वीत मंत्री है वो निर्मला शितारमने निर्मला शितारमने इसके बाद अगर हम देखें तो डिजिटल पेमेंट सर्वी सेज़ के आकलन के लिए RBI द्वारा इसको लॉंच किया गया है अगर हम बात करें सुक्म् बुगतान के लिए मांग अधारित बुनियादी डांचा आपुर्ती अधारित बुनियादी डांचा भुतान परदर्शन वैस उब खताचेंडरित सेवा इसके प्रमुख मापधंड है इसके अधारपरेशन इंडेक्स को लॉंच किया गया है अगर हम बात करें RBA की इसका पूरा नाम Ridge Road Bank of India है इसकी स्टापना 1 अपरेल 1935 को की गई थी और कहां की गई थी कोलकत्ता में की गई थी वर्तमान में इसका मुखेले मुंबई में है और इसके वर्तमान में गवनर सिरी सक्तिकांत जी दास है इसके बाद अगर हम बात करें अ तो सहरी चेत्रों में जो गरीब लोग है उनको अवास उपलब्द करवाने के लिए देश के जो छह राजे है उनमें Light House Project शुरू किया गया है तो यह किस मंत्रायले के दवारा शुरू किया गया है इसमें वित मंत्रायले की और ग्रेम मंत्रायले और ग्रेमन विकास मंत्रा गया है तो उनमें पहला जो राजे है वो तिरपूरा है तिरपूरा के राजदानी अगरतला में इसको सुरू किया गया है फिर जारखंड जारखंड के रंची में उत्तरपरदेश उत्तरपरदेश के लखनव में मद्यपरदेश मद्यपरदेश के इंदोर में फिर गुज परदेश की राजदानी बोपाल है और गुजरात की एमदाबाद हैं सोरी गांदी नगर हैं इसके बाद अगर हम देखें तो अगला किस देश ने मर्तियु दंड पर परतिबंद लगा दिया गया है हाल ही में किस देश ने मर्तियु दंड पर परतिबंद लगा दिया गया है तो इसका सही अंसर होगा कजाकिस्तान कजाकिस्तान ने हाल ही में मर्तुदंड पर परतिबंद लगया है अगर हम बात करें सीरिया की तो सीरिया दुनिया के सबसे आशान देशों में माना जाता है और इसके बाद अगर हम देखें थोड़ा सा इसके बारे में और तो कजाकिस्तान है कजाकिस्तान में 2003 के बाद भी किसी को मर्तुदंड नहीं दिया गया है तो इसके प्रियास 2003 से ही क्या हो गए थे मर्तुदंड को बेन करने के लिए और इसके बाद अगर हम देखें कजाकिस्तान के बारे में तो कजाकिस्तान यहां पर पड़ता है बारत के उत्तर की तरफ यहां पर पड़ता है कजाकिस्तान मदेशिया में और इसके पड़ोसी देश हैं वो दक्षन के तरफ उजवेकिस्तान और किर्गिस्तान है और उसी के पास थोड़ी सिमा यह है तुर्कमेनिस्तान के साथ भी साधा करता है और कजाकिस्तान की एक सिमा केस्पियन सागर से लगती है यहां पर केस्पियन सागर है यहां पर यह बुमद्य सागर है और यहां पर यह अदन की खाड़ी आ गई और यहां पर यह लाल सागर है और यहां पर यह पर्शियन की खाड़ी आ गई और यहां पर यह ओमान की खाड़ी आ गई और यह हमारा बारत आ गया यहां पर बारत आ गया और यह अरब सागर है यहां पर बंगाल की खाड़ी है यहां पर इसको लग्का दिव सागर भी कहा जाता है इसके बाद अगर हम देखे हमेरा अगला किश्ण तो यह यहां पर मिस्प्रिंटिंग हो गई टाइपिंग रजय बाल अधिकार सनक्षन आयोग दोबारा यह रजस्तान रजय की बात कर रहे हम रजस्तान रजय बाल अधिकार सनक्षन आयोग दोबारा आयोग आपके दोबार अभ्यान कब से शुरू किया जाएगा तो यह अभ्यान 10 जनुरी से किया जाएगा 15 जनुरी से किया जाएगा 18 जनुरी से किया जाएगा या 30 जनुरी से किया जाएगा इनमें सही अंसर कौन सा होगा इसका सही अंसर होगा 18 जनवरी बकि ये गलत है इसके बाद हम देखते हैं थोड़ा सा इसके बारे में तो जो आयोग की अधेक्स है वो अभी कौन है राजस्तान राजे बाल अधिकार सरुक्षन आयोग की अधियक्स कोन है अभी तो इसकी अधियक्स है संगीता बेनिवाल संगीता बेनिवाल है और इस आयोग आपके दोबार अभियान की शुरुआत कहां से की जाएगी तो इसकी शुरुआत अलवर जिले से की जाएगी अलवर जिले से की जाएगी और यह बच्चों के अधिकारों से समन्दित कारियों को देखता है तो धन्यवाद दोस्तों